विपक्षी महागठबंधन के लिए बड़ी खबर, rahul gandhi को मोदी सरनेम केस से मिली राहत, कोर्ट ने दो साल की सजा को किया खारिज। मुस्लिम पक्ष की याचिका खारिज, ज्ञानवापी मामले में प्रशासन दिखा अलर्ट। नूह एसपी का हुआ तबादला, एक सौ छिहत्तर लोगों को पुलिस ने किया गिरफ्तार, पाँच जिलों में नब्बे से ज्यादा एफआईआर दर्ज। टिल्लू हत्याकांड के आरोपियों के खिलाफ मामला हुआ दर्ज, सत्रह अगस्त को होगी मामले में सुनवाई, दो मई को टिल्लू ताजपुरिया की हुई थी हत्या। नमस्कार, स्वागत है आपका Aaj Ki Khabar में। मैं हूं आपके साथ रागिनी सिंह राठौर। रुक करते हैं दिन भर की बड़ी खबरों का। congress नेता rahul gandhi को मोदी सरनेम केस से बड़ी राहत मिली है। सुप्रीम कोर्ट ने उनकी दो साल की सजा को खारिज कर दिया। इसके बाद अब वो सांसद में जाकर सांसदी बहाल कर सकेंगे। जानकारी के लिए आपको बता दें कि अगर rahul gandhi की सजा पर रोक नहीं लगती तो राहुल आठ साल तक चुनाव नहीं लड़ सकते थे। वहीं ये खबर congress के लिए बेहद खास है और विपक्षी गठबंधन इंडिया के लिए भी राहत भरी खबर है। वहीं राहुल के वकील ने कहा कि कोई रेप या मर्डर नहीं था। वहीं सुप्रीम कोर्ट का कहना था कि केवल राहुल का समाजीवन ही नहीं, इस फैसले से उनकी मतदाताओं का अधिकार भी प्रभावित हुआ है।
आज नहीं तो कल, कल नहीं तो परसों, अ, सच्चाई की जीत होती है। मगर जो भी हो, मेरा रास्ता तो क्लियर है। मुझे क्या करना है, मेरा क्या काम है, उसके बारे में मेरे दिमाग में बिल्कुल क्लैरिटी है। जिन लोगों ने हमारी मदद की और जनता ने जो प्यार और सपोर्ट दिया, उसके लिए मैं बहुत-बहुत धन्यवाद करता हूँ।
ज्ञानवापी मामले में इलाहाबाद हाई कोर्ट ने मुस्लिम पक्ष की याचिका खारिज कर दी। वहीं ज्ञानवापी में सर्वे को देखते हुए जिले की पुलिस और प्रशासन हाई अलर्ट पर है। ज्ञानवापी परिसर के पास पुलिस ने सुरक्षा बढ़ा दी। सुप्रीम कोर्ट ने ज्ञानवापी मस्जिद के एएसआई सर्वे की अनुमति देते हुए कहा कि मस्जिद की दीवारें या ढांचों को कोई खुदाई नहीं होनी चाहिए। इसी के साथ ही सुप्रीम कोर्ट ने मस्जिद प्रबंधन समिति की उस मांग को भी खारिज कर दिया जिसमें कहा गया था कि एएसआई की फाइनल रिपोर्ट को सील बंद कवर में रखा जाए। नूह में हुई हिंसा पर पुलिस की कार्रवाई तेज होती दिख रही है। बता दें कि अब तक पांच जिलों में नब्बे से ज्यादा एफआईआर दर्ज की जा चुकी हैं। साथ ही एक सौ छिहत्तर लोगों को भी गिरफ्तार किया जा चुका है। मामले की कार्रवाई करते हुए जिला एसपी का ट्रांसफर भी किया गया। वहीं बता दें कि नूह एसपी शोभा यात्रा से पहले ही छुट्टी पर चले गए थे, जिस कारण उनका तबादला किया गया। बता दें हिंसा के रोहिंग्या की बस्ती पर भी बुलडोजर चलाकर कार्रवाई शुरू कर दी गई है, जहां हरियाणा पुलिस ने हिंसा की वायरल वीडियो में तेईस सौ लोगों की भी पहचान कर ली है।
नेता प्रतिपक्ष विजय कुमार सिन्हा ने जेडीयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष पर पलटवार किया, जहां उन्होंने कहा कि जिस तरह से उन्होंने संसद में गला फाड़ कर बोल रहे थे, लेकिन उनको बिहार की समस्याएं दिखाई नहीं पड़ती।
क्षेत्रीय दल के राष्ट्रीय
उन्होंने ललन सिंह पर प्रहार करते हुए कहा कि ये वही ललन सिंह हैं जिन्होंने पहले कहा था कि पान की दुकान खोल लेंगे, लेकिन राजद के साथ समझौता नहीं करेंगे। इतना ही नहीं, बिहार में हर जगह अत्याचार और अपराध का बोलबाला है, लेकिन उस पर ललन सिंह कुछ नहीं बोल रहे।
अध्यक्ष और हमारे माननीय सांसद संसद में जिस तरह से गला फाड़ करके बोल रहे थे, बिहार में वह दिखाई क्यों नहीं पड़ता? आप ही हैं ना जिसने कहा था पान की दुकान खोल लेंगे लेकिन राजद से नहीं मिलेंगे। समाज के मान सम्मान के लिए हम पेट का दांत गिनने वाले लोग हैं, समाज को अपमानित नहीं होने देंगे। मुजफ्फरपुर में नरसंहार हो गया, चार चार लोग मारे गए, एक आवाज नहीं निकली। दलित की बेटी की बेगूसराय में चीरहरण हुआ, वस्त्र को तार तार कर दिया, सामूहिक बलात्कार हो रहा है, हत्या, अपहरण, लूट, बलात्कार, दर्जनों मौत। कहाँ गई?
भाजपा अध्यक्ष सम्राट चौधरी ने महागठबंधन पर निशाना साधते हुए कहा कि दो नेता के आपस में मिल जाने से जो दावा किया जा रहा है कि चुनाव में जीत होगी, तो ये लोग ख्याली पुलाव पका रहे हैं। उन्होंने कहा कि जो पिछले उपचुनाव में जिस तरह से भाजपा ने महागठबंधन को शिकस्त दिया है, उसी तरह आने वाले समय में भाजपा की ही जीत होगी। साथ ही उन्होंने कहा कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार अहंकारी हैं और यही वजह है कि उनके दल के नेता भी अहंकार की भाषा बोलते हैं।
देखिए, बिहार में पूरी तरह लोकतंत्र समाप्त हो गया। नीतीश कुमार की सरकार लगातार अपराधी के तरह, गुंडे की तरह बर्ताव कर रहे हैं। हमारे पूर्व जिला अध्यक्ष, पूर्व वहां के प्रत्याशी रोहित पांडे, जो भागलपुर में शांतिपूर्वक धरना दे रहे थे, उनको जिस तरह उठाकर पीटने का काम किया गया, लाठी चलाने का काम किया गया, मीडिया के साथी वहां उपस्थित थे, उनको भी पीटने का काम किया गया। ये लोकतंत्र की हत्या है।
दिल्ली में टिल्लू हत्याकांड के सभी छह आरोपियों के खिलाफ मामला दर्ज कर लिया गया। बता दें, दिल्ली पुलिस ने तिहाड़ जेल में हुए टिल्लू हत्याकांड के छह आरोपियों पर आईपीसी 302 के तहत मामला दर्ज किया। वहीं इस मामले में आगे की सुनवाई के लिए 17 अगस्त की तारीख को सुनिश्चित किया गया। बता दें, इससे पहले ताजपुरिया मर्डर केस में जेल के तीन कैदियों ने अपना बयान दर्ज किया था। वहीं अदालत ने इन सभी आरोपियों की सुरक्षा के लिए कड़े इंतजाम करने के लिए जेल प्रशासन को निर्देश दिए। जानकारी के लिए आपको बता दें कि दो मई को तिहाड़ जेल के अंदर टिल्लू ताजपुरिया को मार दिया गया था, जिसका वीडियो भी सोशल मीडिया पर वायरल हुआ था। फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही। देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहिए AajKiKhabar.